श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय, श्री निजानंद स्वामी की जय, श्री प्राणनाथ प्यारे की जय।
सो दंत अधुर लांक छोड़ के जाय न सको लग गाल। सो गाल लाल मुख छोड़ के आगो नजर ना सके चाल।
आगो नजर न सके चाल, श्री कृष्ण कन्हैया लाल की। हाँ, श्री राज्य का स्वरूप ही है श्रृंगार से भी स्वरूप का वर्णन चल रहा है। तो कहते हैं कि राज्य के स्वरूप का दर्शन करते हैं तो जिस अंग के दर्शन हो रहे हैं ना, उसको छोड़ करके दूसरे अंग की ओर दृष्टि नहीं जाती है। आभूषणों में भी ऐसा ही है, वस्त्रों में भी ऐसा ही है, तो फिर दूसरे अंग कैसे दिखाई देंगे? तो कहते हैं कि राज्य जब ब्रह्मात्माओं की दृष्टि बदल देते हैं, वो प्रेरणा देते हैं, तब जा कर के कि वो उनकी दृष्टि दूसरी तरफ जाती है। वो जब उनको दूसरा दिखाते हैं, दूसरा अंग दिखाते हैं तब। तो वैसे ब्रह्मात्माओं को इतना अच्छा लगता है कि एक अंग को देख रही है तो दूसरे तरफ दृष्टि जाती ही नहीं है। मुख नासिका देखत आशिक, मुख और नासिका को देख करके आशिक अनुरागिणी आत्माएं सुंदर शोभा अत्यंत उनकी अति सुंदर शोभा को देख करके नेत्र बीच ललाट तिलक आशिक याई सो जीवत, नेत्रों के बीच में ललाट में बाल प्रदेश में तो उसमें तिलक है, तो वो दोनों नेत्रों के बीच के भाग से सीधा ऊपर गया हुआ, तो उस तिलक को देख करके भी आशिक याई सो जीवत, तो उनको लगता है कि हम जो ये दर्शन करते हैं तो बस इसी से हमारा जीवन है, ये अंग ही हमारे जीवन है। तो एक एक अंग का दर्शन करती है तो उससे उनको लगता है कि और ज़्यादा शक्ति का संचार हुआ है और आनंदित होती है। भ्रुकुटी तिलक शोभा छोड़ के जाए न सको लग कान, तो अभी ऊपर आँखों की बात की थी, आँखों के ऊपर भ्रिकुटी की बात कर रहे हैं। तो भ्रिकुटी और दोनों ओर की आँखों के, दोनों ओर की आँखों के ऊपर भ्रिकुटी है, भ्रिकुटी के बीच में तिलक है। तो भ्रिकुटी और तिलक की शोभा को छोड़ करके जाए न सको लग कान, तो कान तक पहुंच नहीं सकते, अपने आप नहीं पहुंच सकते। राज्य पहुंचा देते हैं तब कान में दृष्टि पड़ती है। सो कान कोमल अति सुंदर सुख पाइए हृदयान। तो वो कान बड़े कोमल हैं, बड़े सुंदर हैं, तो वो जब हृदय में अंकित हो जाते हैं तो बड़ा आनंद आता है। और भी खूबी कानन की दिल दर्दा देवे भान। कान की दूसरी विशेषता क्या है कि हमारे हृदय की पीड़ा को वो दूर कर देती है। तो हृदय की पीड़ा कैसे दूर करेगी? तो हमारी कोई भी पुकार हो हमारा, तो वो कानों से सुनते हैं ना, फिर उसका उत्तर देंगे। तो कान हमारी पीड़ा को दूर करने वाले हो गए ना। तो इस हिसाब से कह रहे हैं, जाको कहे ले पड़ा उत्तर, कोई न, कोई न सुख इन समान। जिनके कान के कहने पर कान सुन करके बता देते हैं और फिर तो श्री राज्य हमें कुछ बताएंगे, उत्तर देंगे। तो इसलिए कि इनकी तो इनसे फिर इससे ज़्यादा सुख किससे मिलेगा? कोई न सुख है इन समान, इनसे इनके समान दूसरा सुख प्रदान करने वाले कोई भी नहीं है। कहे सुने बातें करे ये जो अर्श मेहरबान। हमारी कही हुई बात कान से सुन करके फिर हमारे साथ में बात करते हैं। ऐसे हमारे परमधाम के स्वामी बड़े ही कृपालु हैं। सो खिलवत सुख छोड़े के लग जवाए नहीं नयन वान। तो अक्षरातीत धामधनी के साथ में बातचीत करने का सुख, हम कुछ बात करते हैं वो सुन तक सुन करके उत्तर देते हैं, तो वो सुख है, वो एकांत का सुख है, उसको छोड़ करके तो फिर कहाँ तक नहीं जा सकते हैं? नयन वान, तो नेत्रों के बाण तक का तात्पर्य, तो उनके नेत्र है वो अनियाड़े हैं, तो वो भी जब उनकी दृष्टि पड़ती है तो जैसे बाण चुभते हैं ना, तो इस प्रकार के उनकी दृष्टि है हमारे दिल तक पहुंच जाती है।
केवल बाहर बाहर रहती है ऐसा नहीं है। तो जब अक्षरातीत धामधनी की दृष्टि हमारे शरीर में पड़ती है तो दिल तक पहुंचती है, फिर रोम रोम में वो छा जाती है, क्योंकि दर्शन, उनके दर्शन करते ही उनकी दृष्टि हमारे अंदर पहुंच, पहुंचती है तो शरीर में एक अलग प्रकार के आनंद का संचार होता है। जैसे वन सिंचत अमृत आघात, तो ऐसा कहा ना, तो अमृत सींचते हैं तो उनकी कृपा दृष्टि है तो अमित दृष्टि है, अमृत भरी दृष्टि है, तो वो अमृत सींचती ही है। ए नयन वान शुभान के क्यों छोड़े रूह मोमिन, तो अक्षरातीत धामधनी के ये अंदर तक रोम रोम तक पहुंचने वाली ये दृष्टि है, उसको ब्रह्मात्मा कैसे छोड़ सकती है, उनको देखती रहेगी। ए नयन रस छोड़ आगे चले रूहे नाम धरता है तिन, तो इन दृष्टि के रस को, इससे जो रस प्राप्त होता है अमृत रस, तो उसको छोड़ करके कोई आत्मा आगे जाए तो वो आत्मा नहीं कहलाएगी। नयन अनियारे अति तीखे, तो नयन कमल कितने सुंदर हैं, तो वो बड़े तीक्ष्ण हैं। अनियारे, तो अनियारे का मतलब उनके अणी वो नुकीले हैं, इस प्रकार से कह रहे हैं, नुकीले हैं तो तीक्ष्ण है। पल देत तारे चंचल, तो तारा तो आँख के वो आँख के तारे तो पुतली, तो वो चंचल है, क्योंकि वो पुतली इधर उधर जाती है तभी दिखता है ना देखने के लिए। तो पूरे ब्रह्मात्माएं चारों तरफ हैं, तो, तो ब्रह्मात्माओं की तरफ दृष्टि डालने के लिए तो पुतली तो इधर से लेकर के इधर तक जाएंगे ना, हाँ, तो इसलिए लगता है कि वो बड़े चंचल हैं। श्याम उज्जवल लाल कलिए, पुतली ला वो श्याम है और उसके चारों तरफ का भाग है उसमें लालिमा है और उज्जवल है। क्यों कहूँ सुपन अकल, उसका वर्णन स्वप्न की बुद्धि से कैसे कर सकते हैं। नयन रसीले रंग भरे, ते नयन है बड़े रसीले, रस से भरे हुए हैं, रंग भरे, प्रेम उसमें भरा हुआ है, प्रेम रंग भरा हुआ है। तो इसलिए तो उनकी दृष्टि पड़ती है तो उससे वो रोम रोम से वो प्रेम उमड़ने लग जाता है। खींचता बंके मरोरा, तो वो टेढ़ी करके जैसे खींचते हैं, तो जैसे बाण चलाते हो धनुष ऐसे पतंचा खींच करके, तो ऐसे तो वो देते हैं, तो, तो अंदर तक उनकी दृष्टि पहुंच जाती है, तो छुप जाती है। तो वो कहना चाह रहे हैं, तो उसके लिए ये वर्णन की एक शैली है।
सो आशिक कहूँ जाए न सके जाए लगे बाण ए जोर। जिनको ये बाण लग जाते हैं तो आशिक अनुरागिनी आत्माएं कहीं इधर उधर जा नहीं सकती। कहने का तात्पर्य, अक्षरातीत धामधनी की कृपा दृष्टि जिन पर पड़ती है तो वो ब्रह्मात्मा देखती ही रहती है, तो उनके दर्शन करते रहते, उनकी दृष्टि इधर उधर जाती ही नहीं है। ए नेत्र रसीले निरखते उपजता है सुख चैन। इन रसीले रसपूर्ण दृष्टि पड़ते पड़ने पर इनसे जब धनी देखते हैं तो उपजता है सुख चैन, उससे बड़ा सुख और चैन, सुख और शांति का अनुभव होता है। ये क्यों न्यारे होए नयन रूह के, सामी छोड़ नयन की सैन। तो इन आँखों को, नयन कमलों को देख करके ब्रह्मात्माओं की आंखें इधर उधर क्यों भटकेगी? क्योंकि तो धामधनी आंखों से भी कुछ संकेत देते हैं और ब्रह्मात्मा तो फिर वो आ, उनके संकेतों को झेल करके प्रत्युत्तर भी देती है। सो चल जाए सारी उम्र तो क्यों छोड़िए सुख नयनन। पूरी जिंदगी बीत जाए तो भी आ, इन नेत्र कमलों से प्राप्त होने वाले सुख को छोड़ नहीं सकते। इन सुख से क्यों अघाइए आशिक अंतःकरण। इन सुखों से अनुरागिणी आत्माओं का अंतःकरण तृप्त नहीं होता है। देखते ही रहें, देखते ही रहें, ऐसा ही होता है। नीलावट सुंदर शोभाने के शोभा मीठी मुखारविंद। फिर अब आंखों से दृष्टि ललाट की ओर अक्षराते धामधनी पहुंचा देते हैं। जो जैसे ललाट में दृष्टि पड़ती है तो वो लगता है कि वो पूरा मुखारविंद है, बड़ा ही सुंदर है, ऐसा लगता है। ये छवि कहीं न जाए एक अंग की। अब एक अंग की क्या बात करें, पूरे मुखारविंद को आ, देखते हैं तो ये तो शोभा सागर खाबंद, तो धामधनी की शोभा का ये पूरा सागर ही ऐसा लगता है। हसत शोभित हरवटी देता अधुर मुख लाल। जब धामधनी मंद मंद मुस्कुराते हैं तो उस समय तो वो ये चिबुक तो उसमें भी आ, वो भी थोड़ा सा तो वो अलग प्रकार के जैसे हंसते हैं तो तो सब में पूरा पूरा फेस में ना तो उसमें अलग अलग प्रकार का इम्प्रेशन आता है। तो वो उस बात को यहाँ पर समझा रहे हैं। दंत अधूर मुख लाल, तो उस समय दंत भी दिखाई देंगे, अधर भी दिखाई देंगे, दंत के मसौड़े भी थोड़ा थोड़ा दिखाई देंगे, मुख में मुख की पूरी लालिमा दिखाई देगी। आशिक क्यों छूटाई सब अंग रंग रसाल, ये सारे एक एक अंग हैं, रस प्रदान करने वाले हैं। ऐसे अंगों को ब्रह्मात्माएं छोड़ नहीं सकती, उनकी दृष्टि इन अंगों में ही पड़ी रहती है। अति कोमल अंग किशोर कायम अंग उन्माद, तो ये सारे अंग हैं बड़े ही कोमल हैं। और ये किशोर स्वरूप कहने का तात्पर्य तो जैसे युवा होते हैं तो उनका हर चीज़ में यौवन दिखता है ना, टपकता है, तो उस तरह प्रकार से तो ये यौवन दिखता है, वो यौवन ही द्रवीभूत होता है। कायम अंग उन्माद, उनके अंग में सदैव मस्ती रहती है। उन्मा उन्मद है, उन्मत्त से उन्मद बना है, तो उन्मत्त होना तो वैसे व्यर्थ में दूसरे हिसाब से कुछ परवाह ना करके ऐसे मस्त उसके लिए भी कहते हैं, लेकिन ये उस प्रकार की मस्ती नहीं है, ये आनंद की मस्ती है। ये छवि अंगार सके पहुँचत नाई शब्द, तो परमधाम की ये छवि है, परमधाम के स्वरूप की अक्षरातीत धामधनी के दिव्य स्वरूप की ये छवि है, इसलिए इसको इस तक शब्द नहीं पहुंचते हैं, तो किन शब्दों से वर्णन करें, इसलिए इतने इन्हीं शब्दों से चला लेना पड़ता है। कहने का तात्पर्य ऐसा है। मुख नासिका नेत्र भौवा तिलक निलाट अंग कान, मुख नासिका नेत्र भौहें और तिलक निलाट भाल में लगा हुआ तिलक है, और कान है, कर्ण है, हाथ पाँव अंग है, हाथ है, पैर है, और हृदय है, वक्षस्थल है, सब मुस्कत कहत मुखवान। तो धामधनी जब कुछ बोलते हैं ना, तो ये सारे के सारे मुस्काते हो मुस्कुराते हो ऐसा लगता है, रोम रोम मुस्कुराते हैं। जो आशिक इन मासुक की सो अटक रहे एक ही अंग, तो ऐसे प्रियतम धनी की अनुरागिणी आत्मा है, तो उनके एक अंग को देखते हुए उनकी दृष्टि वहीं टिक टिक जाती है। और अंग लग जाए ना सके, दूसरे अंग तक वो दृष्टि नहीं पहुंच सकती है। अंग एक ही लग जाए रंग, तो अनुरागिणी आत्माओं की दृष्टि तो एक ही अंग में लगी रहती है। देख बीड़ी मुख मोरत रुआ अंग उपजत सुख, जब वह पान का बीड़ा मुंह में डालते हैं तो वो वो मुंह भी थोड़ा सा खुल जाता है। मोरने का तात्पर्य थोड़ा सा विकसित होना। रुआ अंग उपजत सुख, उस समय वो दृश्य देख करके ब्रह्मात्माओं को बड़ा सुख प्राप्त होता है। पीऊं शराब लेऊं मस्ती ज्यों बल बल जाऊं इन मुख, तो ब्रह्मात्माओं को ऐसा लगता है कि हाँ वो आनंद प्रदान कर रहे हैं, तो मुस्कुरा करके तो उसको उस आनंद का पान करते रहे, उस प्रेम के प्याले को पान करते रहे और मस्त रहें। तो ज्यों बल बल जाओ इन सुख, तो इस सुख में हम पूरा पूरा समर्पित होते हैं। ये सुख तो मिलता ही रहे, मिलता ही रहे, आनंद मिलता रहे, ऐसा लगता है। ये छवि छोड़ के आशिक क्यों कर आगे जाए, ऐसी सुंदर छवि को छोड़ करके आशिक आत्मा तो आगे कैसे जा सकती है। मोही लेत मुख मासुक सोचित रह्यो चुभाए, पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का मुखारविंद है, ब्रह्मात्माओं को मोहित कर लेता है।
इसलिए उनके चित्त में यही स्वरूप अंकित होता रहता है। नयन निलवट निरखते देखी बनी सारंगी पाग। जैसे मुखारविंद के दर्शन करते हैं ना, तो उस समय नयन, नेत्र कमल, नीलवट भाल प्रदेश, ललाट, उन सबको देखते हैं। फिर ऊपर देखी बानी, देखी बनी सारंगी पाग। तो पग है वो सारंगी की तरह से गोल गोल सुंदर उनका पाग है, तो उसका दर्शन करते हैं। दुगदुगी कलगी ये ज्योत, उनमें जो भी कलगी लगी है, दुगदुगी है, तो उनसे ज्योति निकलती है। छवि रुआही हृदय रही लाग, तो ये पूरा पूरा मुखारविंद और उसमें सुशोभित पाग वगैरह इन सब के लिए सबको देख करके तो ब्रह्मात्माओं को लगता है कि ये उनकी सुंदर छवि है हमारे हृदय में अंकित हो रही है। होए वर्णन चतुराई से आशिक धरे को नाम। यदि कोई बड़े ही चतुरता से उसका वर्णन करे तो उसको आशिक कह सकते हैं। ए एक अंग छोड़े जाए और लगे सो नहीं आशिक को काम। वैसे तो क्या है, आशिक का साधारण कार्य ये नहीं है कि एक अंग को छोड़ करके दूसरे अंग में जाए, किसी अंग को छोड़ ही नहीं सकती। किंतु वो बड़े चतुराई से सारे अंगों को स्मरण करते हुए वर्णन करते हैं तो वो चतुर आशिक मानी जाती है। आशिक कहिए हक की जो लग रहे एक ही ठौर है कि अनुरागिणी आत्मा तो वही कहलाती है जो जिस अंग को देख रही है उसी में ही उनकी दृष्टि एकटक लगी हुई हो, उसी में वो देख रही हो। आशिक ऐसी चाहिए जो ले न सके अंग और। आशिक को तो ऐसा ही होना चाहिए कि जो एक अंग को देख रही है तो फिर वहाँ से उनकी दृष्टि हटे ही नहीं, तो ही ये अनुरागिणी कहलाती है। इन आशिक की नजरों दिल एक ही हुआ सागर। इन ब्रह्मात्माओं की दृष्टि में तो, तो ये अक्षरातीत धामधनी का स्वरूप है, तो यही उनका सागर है, उनकी शोभा है, यही सागर है उनके दिल में। सो झीले याही सुख में निकसे नहीं क्यों कर। तो ऐसे स्वरूप के दर्शन करते करते उसी सागर में वो वो डुबकी मारती रहती है, वहाँ से वो दर्शन छोड़ करके इधर उधर जाती नहीं है, बाहर नहीं निकल सकती। तो शोभा सारे स्वरूप की क्यों कहे जुआइन। मुखारविंद की शोभा ही इतनी सुंदर है तो फिर पूरे शरीर की शोभा की बात कैसे करें इस जिह्वा से। लहरें नहरें पहुँचे आकाशलों, तो उनकी शोभा की लहरें हैं तो वो तो नहरों की भांति पूरे आकाश में छा जाती है। और ठौर न कोई मोमिन, तो उनको छोड़ करके ब्रह्मात्माओं के लिए कोई दूसरा स्थान ही नहीं है। ब्रह्मात्मा तो उसी में अवगाहन करती रहती है।
आशिक न लेवे दानाई पर ए दानाई हक, तो ब्रह्म आत्मा कोई भी चतुराई करती ही नहीं है, किंतु जो भी चतुराई है तो एक अंग से देकर लेकर दूसरे अंग को देखना, सारे अंगों का स्मरण करना, ये तो अक्षरातीत धामधनी चाहते हैं तभी होता है। इसका आपे पी वही औरों पिलावे विष का, तो स्वयं भी प्रेम का पान करती है और मस्त रहती है और दूसरों को भी प्रेम का पान करवा करके मस्त करवाती है। ये चतुराई हक की और हकई का इलम, ये सब धामधनी की कुशलता के कारण चतुराई से ही होगा और उनके दिए हुए ज्ञान से ही हो संभव है। ए सुख इन स्वरूप के देवे यही कसम, तो धामधनी के ऐसे अखंड स्वरूप का ये सुख है, उनके दर्शन का सुख है, वो धामधनी ही देते हैं, वो दर्शन करवाते हैं तब दर्शन होते हैं। इसलिए हमारा कर्तव्य है कि आत्मा को जागृत करना और उनके दर्शन के लिए प्रयत्न करना। दिखाना तो उनके हाथ में है, वो जैसे चाहेंगे उस हिसाब से दिखाएंगे। एक अंग देखने लायक हम हुए हैं तो एक अंग के दर्शन करवाएंगे, और सभी अंगों के लिए लायक हो गए हों तो दर्शन करवाएंगे, अथवा तो जिस प्रकार से भी हो तो उनको लगता है उस हिसाब से वो करवा सकते हैं, वो उनके अनुरूप ही होगा। इन स्वरूप को वर्णन सो याही की चतुराई, इनका वर्णन तो वो उनकी चतुर, उनकी दी हुई चतुराई से ही हो सकता है। या को आशिक जानिए जो इत ही रहे लपटाए, आशिक आत्मा तो अनुरागिणी आत्मा तो वही कहलाती है जो बस उसी में लिपटी रहती है। का तात्पर्य तो हमेशा अक्षरातीत धामधनी के स्वरूप को देखती रहती है, तो उनके दिल में भी वही बैठा है, रोम रोम में वही बैठा है, दृष्टि में वही बैठा है स्वरूप, तो हमेशा उनको वही लगता है कि अक्षरातीत धामधनी दिखाई देते हों। ए सुख इन स्वरूप को और आशिक यही आराम, तो ब्रह्मात्माओं का, ब्रह्मात्माओं को सुख इसी से ही प्राप्त होता है, उनको शांति भी इसी में मिलती है। जो लो इसका न आवे तो लो इल्म यही विश्राम, जब तक प्रेम प्रकट नहीं होता है तब तक ज्ञान से तो ये इन्हीं में आत्मा इसी में विश्राम करती रहती है। का तात्पर्य इन स्वरूपों को जैसे बताया गया है उसके हिसाब से उसका चिंतन करती रहती है। जैसे प्रेम प्रकट होता है फिर दिखने लगता है। कहने का ये तात्पर्य है। इसलिए इसका कोई सुख और है और सुख इलम, तो प्रेम का सुख अलग है और ज्ञान का सुख अलग है। ज्ञान से हम चितवनी कर सकते हैं, किंतु दर्शन है वो तो प्रेम से ही होगा, तो ध्यान वो प्रेम से ही सफल होता है। पर न्यारी बात आशिक की जिन जो देवे खसम, किंतु ब्रह्मात्माओं की बात तो इस सबसे भिन्न है, ये तो सामान्य कॉमन बात है। ब्रह्मात्माओं की बात भिन्न है कि जैसा धामधनी जिसको जो देते हैं ना सुख, तो वो उसी को लेकर के संतुष्ट होती है। ए इल्म ए इश्क, दो इन हक को चाहे ज्ञान हो या प्रेम हो, दोनों ही अक्षरातीत को ही तो जानना अथवा समझना, अनुभव करना चाहती है, दर्शन करना चाहते हैं। पर जिन को हक जो देता है सो लेवे सिर चढ़ाए, किंतु अक्षरातीत धामधनी जिनको जो देते हैं, किसी को ज्ञान दिया है, किसी को प्रेम दिया है, तो वो उसी को अपने सिर पर चढ़ा करके उसी के आधार पर चलती है, तो वो सुखी रहती है। महामत कहे अपनी रूह को तुम जो अरवारस, महामति कहते हैं अपने ब्रह्मात्मा को, अपने रूहन को, अपने आत्माओं को, तुम जो अरवारस, तुम सब परमधाम की आत्मा आत्माएं हो। शराब प्याले इश्क के लियो प्याले पर प्याले सरस, ये प्रेम के प्याले हैं ना रामधनी के, उनको एक प्याले से दूसरा ऐसे भर भर करके पीते रहो, पीते रहो, कभी इसमें तृप्त मत होना, पीते रहो, पीते रहो, हमेशा पीते ही रहना, इस प्रकार से समझा रहे हैं। तो अभी के प्रसंग को यहीं रखते हैं। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय।
ल्यो प्याले पर प्याले सरस।
लियो प्याले पर प्याले सरस,
महामत कहे अपनी रूहन को।
महामत कहे अपने रुअन को,
तुम जो अरवा अरस।
तुम जो अरवारस
शराब प्याले इश्क के।
शराब प्याले इसके,
ल्यो प्याले पर प्याले सरस।
लियो प्याले पर प्याले सरस,
ल्यो प्याले पर प्याले सरस।
लियो प्याले पर प्याले सरस।
कृष्ण कन्हैया लाल की, श्री सदगुरु महाराज की, श्री प्राणनाथ प्यारे की, shri5 navtanpuridham की, जगत गुरु आचार्य श्री एक सौ आठ Krishnamani ji Maharaj की।